यूडेयो और यूट्प्रेंड्स वलकम आगे इन्टा फ्रइसर्ट क्लाशेस, तोड़ेयो लिस्कास फॉर टॉपिक्ट फॉर्म टॉप्ट अउपट अइडॉरॉर्मेनल एडूकिशन, जैसे करें यूद पार्चुके थे कि इन्वार्मेंट क्या होता है, इन्वार्मेटल तूश्री का आगे आज पढ़ेंगे एको लोजी जानेगे कहा है उसका मतलब क्या है क्यों पढ़ना जानेगे एको लोजी के बारे में चलिए इस्टार्ट करते हैं एको लोजी क्या है तो जैसे कि यह देख सकते हैं, तो हमारा एकोलोजी का टर्म कहां से आया, यह आया हमारा ग्रीक वर्ड़ कौन सा है, ग्रीक वर्ड है, ग्रीक वर्ड है, यह मतलब क्या होता है, house habitat और place of living, रहने के जगा, यह फिर उसका बसने के जगा, जैसे हम लोग घर में रहते हैं, तो हमारा घर क्या है, हमारा लिए हवी है है, हमारे जानवार रहते हैं, वो परेजों के लिए नेचे रहते हैं तो फैर पोध है उस जनावर के लिए उस एनिमाल के सबस्क्राइब करें मचली कि अच्छा एक और पानी पहला हिर पानीक कि यह टो यह ten जिए है वी दो फॉले संच आप निशुख सब्सक्राइब करें थी कि है वुट का एस तो लीविंग के बारे में स्टेडि करना वह कैसे रह पा रहा है कैसे हम लोग पानी के अंदर ढूब के रह सकते हैं क्या दिन भार Leave तॉक्स—णियम करने टीकल स्टिविंग के बार में एक मजली यह दीन भर है विटने बी जनवार है जी जनतु है हम है हम लोग सब क्या है एक पाट ओफ धा इंवार्मेंट तो एक इंवार्मेंट की study करने ही हमारा क्या होता यानि कि टूटली कहा जातो तो study of आर्थ क्या कर लाएगा एकोलोजी इसलिए हमने जाय देखिए यह लिखा हुआ है मिन्स इट इस दा स्टडी ओफ आर्थ हाउस यानि आर्थ हाउस कर लिए इसका मतलब हम लोग क्या किये एकोलोजी पाड़ लिए ठीक है तो यहां तक समय आएगा अब एकोलोजी का टर्म किस ने दिया जैसे आपने पुड़ा होगा मैत का फादर कौन है फिजिक्स का फादर कौन है किमिस्टी का फादर कौन है तो इसी तरह एकोलोजी को देने वाला कौन है इसका पिता कौन है तो इसको देने वाला थे टर्म एक प्रिवल्ट के बारे में लिखा था और अच्छे से उसको explain किया था ठीक है उसके आगे बाद करें एकोलोजी को हम क्या कर सकते हैं दूसरे तरह से भी डिफाइन कर सकते हैं कैसे देखे एकोलोजी can be defined as the study of living organism like plants and animals in relation to each other and the non-living environment both of them are in the dynamic equilibrium with each other तो अगर दूसरे तरह कर देखा जाएं तो हम जैसे मैंने कहा कि overall study of earth करते हैं तो आर्थ में क्या होता है living organism होता है non-living होता है झालिसंस होता है ठीक है जो हम क्या है हम dependent है पड्र फाव्पेपर बड्रफ में प्र सब्सक्राइब कर दीञें ने तो हर्चीज कि इन्टर कनेकटेड है तो इन्वार्मेंट इतने भी लीविंग नोलिविंग प्टोष करे ग्adenमिक अंसी है कि की उंकटिषन ऑफिक बागे संट तर दिकलीषफ होता है था अगर बहुत कम हो जाए तो क्यों का सासलें नीक होगी इसके बीमार्य उट्पन होगी ठीक है यहां पर कि देखें तो है इस्ट्वी ओफ दिस इंटर्डीम डिवइंग डॉन लिविंग और उसके डानिमिक डिलिवरियम की स्टडि और उसके इंटर्डी इको लोजी बहुत ज़रूरी है आप अगर जाओगे कहीं पर जीव घुमने के लिए तो वहां पर आपको एक नहीं नहीं परजाती के पच्छी जीव जन्तु एनिमल्स मिलेंगे तो उसको क्यों वहां रखा गया है ताकि उसको प्रोटेक किया जाए क्योंकि आभी जैसा ही इन तक्नोलोजी आ रहा है बड़े-बड़े मसीन निकल रहे है रेडिशन nृट वहां रहता है तो शोठी है प्लाइन कर यह तो प्लाइन करने से प्लाइन यह into subtle हरे वह भी जाती होंगे उन सभी चीजों की स्टेडि करते हैं साइंटिस्ट लोग तो उसकेश्क हम पढ़ते हैं ऐकोलोजिम पढ़ते हैं तो आयं होप यृट इसे तर वीडियो और देखने के लिए लाइक करते रहें चेयर करते रहें और सब्सक्राइब जरूर किज़े फ्रे वीडियो में नए टॉपिक के साथ मज़ेदा टॉपिक के साथ ठीक है थेंक्यू